श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा मन का कारक है। हमारे मन पर जो भी उतार चढ़ाव आते हैं वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है और इस वजह से चंद्रमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉर्डिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है। तो आइए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं। इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में दसवें भाव में रहेंगे। जी हाँ, दसवें भाव में चंद्रमा का होना आपके लिए अच्छा रहेगा। ये दिन आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। दसवां भाव हमारा कर्म क्षेत्र है। ये भाव हमारे कामकाज के क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, जिस वजह से आपको इस समय में अपने कार्य क्षेत्र में मान प्रतिष्ठा मिलेगी। आपको इस समय में धन कमाने के नए रास्ते, नए जरिए मिल सकते हैं। जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए ये समय काफी बढ़िया रहेगा। आप इस समय में खुलकर निवेश कर सकते हैं। निवेश के लिए, पैसों के लेन देन करने के लिए ये समय काफी अनुकूल है। ये दिन पूरी तरह से आप ही के फेवर में रहेगा। दिन का पूरा लाभ उठाए और अपने जीवन के हर पल का आनंद ले। इस समय में आपके सहयोगी आपकी मदद करेंगे। आपका मन अपने काम में लगेगा। अच्छे कामों की वजह से आपको प्रशंसा भी मिल सकती है। हालांकि इस समय में काम का प्रेशर आप पर ज्यादा रहेगा। शरीर में थोड़ी सुस्ती भी कामों की वजह से आ सकती है, लेकिन दिन के अंत में आपके कामों का फल आपको अवश्य मिलेगा। जो लोग नौकरी ढूंढ रहे हैं उनके लिए समय शुभ है। प्रयास करें, आपको अच्छी जॉब मिल सकती है। कार्य क्षेत्र में चंद्रमा के होने का मतलब ही यही है कि कोई भी खाली नहीं रहेगा, सबको काम मिलेगा। कर्मों का फल इस समय में मिलता ही है। दसवें भाव में चंद्रमा चौथे स्थान पर दृष्टि डाल रहे हैं, इस वजह से आपको सुखों की प्राप्ति भी होगी। इस समय में आप भूमि या वाहन ले सकते हैं। आपके घर में साज सजावट का या जरूरत का नया सामान भी इस समय में आ सकता है। जो सामान काफी दिनों से लेने की आप सोच रहे थे वो आप इस दिन ले पाओगे। इस समय में आपको आपकी माता का सुख भी मिलेगा। इस समय में आपके ससुराल पक्ष से भी आपको धन लाभ होने की संभावना रहेगी। जो लोग राजनीति में हैं उन लोगों को इस समय में खास तौर पर फायदा होने वाला है। राजनीति के क्षेत्र में आपको नाम व प्रतिष्ठा मिलेगी, धन की प्राप्ति भी होगी और राजनीति के क्षेत्र में आप सफल रहोगे। अगर स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स के लिए भी ये समय बेहतरीन रहेगा। पढ़ाई में पूरी तरह से मन लगेगा। अपने फ्यूचर के बारे में फैसला लेने के लिए, अपने फ्यूचर की प्लानिंग करने के लिए ये समय सही है। इस समय में आपकी वाणी में मिठास रहेगी, लोग आपसे प्रभावित होंगे। इस समय में आप प्रसन्न रहोगे, खुश रहोगे, पॉजिटिव सोच से आगे बढ़ोगे।
इस समय में आपको पारिवारिक सुख की प्राप्ति होगी। परिवार के साथ खुशियां मनाने के लिए ये समय अच्छा रहेगा। अगर स्वास्थ्य की बात करें, सेहत की बात करें तो स्वास्थ्य से जुड़ी छोटी मोटी परेशानियां इस समय में आने की संभावना रहेगी, लेकिन चिंता करने जैसी कोई बात नहीं रहेगी। अपनी सेहत को ठीक रखने के लिए योगा का सहारा लेना हमेशा ठीक रहता है, लेकिन उसमें अपने सांस लेने और छोड़ने का वक्त उस पोज के मुताबिक सही होना चाहिए। जी हाँ, अपनी सांस लेना या छोड़ना काफ़ी मायने रखता है। ये दिन आपके लिए आर्थिक स्थिति के हिसाब से भी काफ़ी बढ़िया रहेगा। विदेश से धन कमाने के मौके भी इस समय में आपको मिलेंगे। कुल मिलाकर ये दिन बहुत अच्छा जाएगा, बहुत अच्छा साबित होने वाला है। दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। कभी-कभी हमारी पर्सनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशिफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है, इसलिए राशिफल को एक मार्गदर्शन के तौर पर लिया जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।